घुंघरू टूट गए और Jai Jai Shiv Shankar, इन गानों को दर्शकों ने रिलीज होते ही इतना पसंद किया था कि जिस भी गली मोहल्ले से निकलो हर जगह यही गाना बजता था। मगर इस गाने से भी काफी super duper hit रही है फिल्म War, जिसमें अभिनेता Hrithik Roshan ने अपने चेले Tiger Shroff के साथ जबरदस्त काम किया था। जी हाँ, Tiger और अभिनेता Hrithik Roshan जब इस मूवी के जरिए बिग स्क्रीन पर एक्टिंग करते हुए देखे गए तो दर्शक इन दोनों की एक्टिंग को देखकर इनके मुरीद हो गए थे। फिल्म की इसी खूबी को देखते हुए फैंस ने इस फिल्म के सीक्वल की भी उम्मीदें कहीं ना कहीं लगा कर रखी थी और उनका यही सपना पूरा कर रहे हैं फिल्म के डायरेक्टर और प्रोड्यूसर, जो जल्द ही फिल्म War के सीक्वल को बड़े पर्दे पर लेकर आने वाले हैं। जी हाँ, चलिए हम आपको बता देते हैं कि क्या होगी फिल्म की कहानी, कौन-कौन सी स्टार कास्ट इसके लिए चुनी जाएगी और ये फिल्म कब तक बड़े पर्दे पर रिलीज होगी। अगर आप भी War 2 movie से जुड़े इन सभी सवालों के जवाबों से रूबरू होना चाहते हैं तो प्लीज वीडियो को अंत तक जरूर देखें। साल 2019 में रिलीज हुई फिल्म War को फैंस और critics के जरिए काफी अच्छा खासा रिस्पांस मिला था, जिसमें इस फिल्म की कहानी और स्टार कास्ट के साथ-साथ लोगों को फिल्म के जबरदस्त गाने भी काफी ज्यादा पसंद आए थे, जिसके चलते ये फिल्म उस साल की सबसे सुपरहिट फिल्मों में शुमार रही। हालांकि फिल्म की अपार सफलता को देखते हुए फिर से निर्माता आदित्य चोपड़ा और निर्देशक सिद्धार्थ आनंद ने मिलकर इस फिल्म की स्टोरी पर काम करना शुरू कर दिया है, जहां पर पिछली बार इस फिल्म में Hrithik Roshan और Tiger Shroff अपनी जबरदस्त फाइटिंग सीन्स के जरिए बड़े पर्दे पर धमाका करते हुए नजर आए थे। मगर इस बार फिल्म की कहानी थोड़ी हटके होगी, जहां फिल्म War के पहले सीक्वल में सिर्फ और सिर्फ एक्शन और एडवेंचर दिखाया गया था, मगर इस बार फिल्म के राइटर आदित्य चोपड़ा फिल्म में थोड़ा रोमांस का तड़का ऐड करने की सोच रहे हैं। ऐसे में ये फिल्म एक एक्शन रोमांटिक ड्रामा फिल्म होगी। लेकिन वही बात की जाए फिल्म में काम करने वाले मुख्य कलाकारों की, तो फिल्म War 2 में Tiger को रिप्लेस किया है actor Vidyut Jamwal ने, जो फिल्म में Tiger की जगह Hrithik Roshan से लड़ते हुए नजर आएंगे। तो वहीं फिल्म में Vidyut Jamwal के ऑपोजिट अभिनेत्री नोरा फतेही को कास्ट किया गया है, जो फिल्म में दर्शकों को अपनी स्वीट हिंदी से इम्प्रेस करती हुई नजर आएंगी। हालांकि Hrithik Roshan के ऑपोजिट अभिनेत्री Jacqueline Fernandez एक्ट करती हुई नजर आएंगी, जो इस फिल्म में Hrithik Roshan की महबूबा का किरदार अदा करेंगी। साथ ही डायरेक्टर ने इस फिल्म में नोरा फतेही के साथ जैकलिन का एक जबरदस्त गाना शूट किया है, जो आगे चलकर हमें और आपको देखने को मिलेगा। लेकिन फिल्म में यही चारों कलाकार आपस में एक्शन, रोमांस और ड्रामा करते हुए देखे जाएंगे। मगर इस फिल्म को एक और लेवल अप ले जाने के लिए इस फिल्म में Bollywood के डिस्को डांसर मिथुन चक्रवर्ती की भी एंट्री कराई गई है, जो फिल्म में एक दमदार किरदार निभाते हुए नजर आएंगे। इनका रोल फिल्म में इतना ज्यादा पावरफुल और अट्रैक्टिव होगा कि दर्शक सोच भी नहीं सकते। मगर इस फिल्म की रिलीजिंग डेट की अभी तक फिल्म के निर्माताओं ने ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं की। मगर खबरों के मुताबिक ये फिल्म साल 2021 के आखिर तक सभी लोगों को सिनेमाघरों में देखने को मिल सकती है। मगर जब से Hritik Roshan के फैंस ने फिल्म के सेकंड पार्ट के बनने की खबरें सुनी हैं, तभी से ही वो फिल्म को देखने के लिए काफी एक्साइटेड हो गए हैं। तो दोस्तों, क्या आप भी मल्टी स्टारर film War 2 को बड़े पर्दे पर देखने के लिए बेताब हैं? आप अपना जवाब हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और बड़े पर्दे से जुड़ी ऐसी और लेटेस्ट न्यूज को देखने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।